कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, इस YouTube परिवार के साथ मिलकर हमारी टीम लगातार भारत की जातियां, उनकी उत्पत्ति, वंशज और इतिहास के सुनहरे पन्नों में उनके बारे में क्या लिखा है, इन सभी मुद्दों पर प्रतिदिन आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों, आप सभी दोस्तों का इस YouTube परिवार को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। आशा करते हैं इसी प्रकार का रिस्पांस और सहयोग इस YouTube परिवार के प्रति सदा बनाए रखेंगे। दोस्तों, प्रतिदिन हम किसी एक जाति की उत्पत्ति, वंशज और इतिहास के इतिहास के सुनहरे पन्नों में उस जाति के बारे में क्या लिखा है, इस मुद्दों पर आपके साथ प्रतिदिन डिस्कस करते हैं। आज दोस्तों हम बात करेंगे माली जाति। माली कौन थे, क्या मूल रूप से वो भारतीय थे या अन्य स्थानों से आकर भारत में बसे थे? माली जनजाति जो है, जाति है या जनजाति है, एससी है, ओबीसी है, किस वर्ग के अंदर शामिल है और भारत में इसका विस्तार कहाँ कहाँ है? माली जाति के जो पूर्वज थे, संस्थापक थे, वो कौन थे और माली जाति जो है वो जो इसके वंशज थे उन्होंने अपने वंशज के लिए क्या संदेश दिए हैं और इतिहास में इनके बारे में क्या लिखा है। माली जाति के जो भी पूर्वज रहे हैं उन्होंने देश के लिए, अपने वंशजों के लिए क्या संदेश दिया है, इस वीडियो में हम उसके बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे। दोस्तों, शुरू करते हैं आज के सेशन को, आज के वीडियो को। माली जाति का इतिहास, उत्पत्ति और इतिहास के सुनहरे पन्नों में उसके बारे में क्या लिखा है, इस मुद्दे के साथ। माली में पाई जाने वाली एक व्यावसायिक जाति है जो पारंपरिक रूप से माली और फूल का काम करती थी। फूल ओबेन के व्यवसाय के कारण वह स्वयं को फूल माली भी कहते हैं। माली पूरे उत्तर भारत, पूर्वी भारत के साथ साथ नेपाल और महाराष्ट्र के तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। मानव विज्ञानी इरावती कर्वे ने दिखाया है कि कुनबियों से किस प्रकार की मराठा जाति का उदय हुआ। ईसा मसीह ने खुद को मराठा कहना शुरू कर दिया। वह बताते हैं कि मराठा, कुनबी और माली महाराष्ट्र के तीन मुख्य सांस्कृतिक समुदाय थे। महाराष्ट्र जो है उसके महाराष्ट्र, कुनबी और माली ये तीन प्रमुख सांस्कृतिक कल्चरल समुदाय थे। अंतर यह है कि मराठा और कुनबी शुक्र किसान थे, जबकि माली पूरे साल खेती करते थे। राजस्थान में माली जाति के जाति आधारित संगठन जैसे कि महात्मा फुले ब्रिगेडियर जो समुदाय की विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, उन्हें कुशवाहा जाति से लागू किया जाता है। इस बात पर सहमति है कि मौर्य, कुशवाहा, शाक्य, सानी उत्तर भारत के विभिन्न संप्रदायों में एक ही समुदाय का वर्णन करने के लिए अलग-अलग शब्दों का उपयोग किया जाता है। माली राजमहलों ने झरबादार के पद पर काम किया था। मारवाड़ के महाराजा मानसिंह के शासनकाल में लाखों को व्यक्ति प्रमुख झरबादार कहा गया था।
आपको को याद होगा जब भी हम मारवाड़ का इतिहास पढ़ते हैं तो वहाँ नाम आता है महाराजा मानसिंह और उसके शासनकाल में लाखों को व्यक्ति प्रमुख झरबादार कहा गया था। राजस्थान के मालियों ने 2023 में जयपुर आगरा राजमार्ग को अवरोध कर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। उन्होंने मांग की है कि राजस्थान के विभिन्न इलाकों में समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति का पता लगाया जाए और राज्य द्वारा सर्वेक्षण किया जाए। उन्होंने अपने अपने और अपने सहयोगी समूह शाक्य, कुशवाहा, मौर्य और सानी के लिए राज्य में सरकारी मालिकों और अनुयायियों के लिए 12 प्रतिशत पूर्वोत्तर की मांग की थी। इस विरोध में उनके साथ ऊंचे समुदाय के सदस्य भी शामिल हुए थे। राजस्थान राज्य के माली समुदाय ने 1930 के दशक के दौरान एनालिस्ट नाम से इनको जाना जाता था। 1930 में जब भारत पर ब्रिटिश का शासन था, जब भारत ब्रिटिश उपनिवेशिक शासन के अधीन था, तो इसी को ही माली समुदाय को एनालिस्ट के नाम से जानते थे। महाराष्ट्र के माली बागवानी में विशेषज्ञता रखने वाले सैनिकों की एक जाति है। ये जाति पश्चिमी महाराष्ट्र के पाँच जिलों और विदर्भ क्षेत्र के एक जिले में केंद्र बिंदु में है। वह पारंपरिक रूप से फल, फूल और फूलों की खेती करके अपना जीवन यापन करते हैं। उपसमूह द्वारा खेती की जाने वाली खेती के आधार पर कई अलग अलग उपजातियां हैं। फूल माली फूल विक्रेता थे, जिन्हें माली जीरे या याजीरा उगाते थे, और हल्दे माली हलाद मतलब हल्दी की खेती करते थे। बीसवीं सदी में माली के स्वामित्व वाली एक फसलें ओबने के लिए सींच का उपयोग करने और किसानों के स्वामित्व वाली चीनी मिलों की स्थापना करने में अग्रणीय रहे। इसके बाद इस सदी में पश्चिमी महाराष्ट्र में अन्य अन्य क्षेत्रों द्वारा खेती की खेती का व्यापक प्रसार हुआ और साथ ही महाराष्ट्र और भारत के अन्य क्षेत्रों में सैकड़ों चीनी मिलों की स्थापना हुई। उन्नीसवीं सदी के समाज सुधारक ज्योतिराव ज्योतिराव फुले माली समुदाय से ही थे। ज्योतिराव फुले का जो नाम काफी अपने आप में फेमस प्रसिद्ध है और वो भी एक माली समुदाय से ही इनका संबंध था। और आपको याद होगा राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत का संबंध भी माली समुदाय से ही है। उनका काम अस्पृश्यता और जाति व्यवस्था के संयोजन और महिलाओं की मुक्ति सहित कई क्षेत्रों तक फैला हुआ था। वह और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले भारत में महिलाएं और दलितों के लिए शिक्षा के अग्रदूत थे। ये दंपति भारत की लड़कियों के लिए स्कूल स्कूल वाले पहले मूल भारतीयों में से एक थी। मतलब लड़कियों के लिए जो स्कूल व्यवस्था है, शिक्षा की व्यवस्था है, उसके अंदर सावित्रीबाई फुले का काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान था। उन्होंने हिंदू ब्राह्मण विधवाओं के लिए एक ही घर की स्थापना की निंदा की, जिसमें उनके रिश्तेदारों को भी निर्वासित कर दिया गया था। 1873 में फुले ने अपने आकाश के साथ अपरिवर्तित जाति के लोगों के लिए समान अधिकार प्राप्त किए। सत्यशोधक समाज, जिसको बोलते हैं सच्चाई के सामान्य लोगों का समाज, का गठन किया। अन्य माली जैसे कि ज्ञानोबा सासने और नारायण लोंकड़े समाज की शुरुआती वर्षों में इसके प्रमुख सदस्य और वित्तीय समर्थक थे।
दोस्तों, आपने ज्योतिबा फुले का नाम तो सुन रखा है, लेकिन यहाँ गौर करने वाली बात है, ज्ञानोबा सासने और नारायण लोंकड़े, ये भी दोनों जो थे, ज्ञानोबा सासने और नारायण लोकड़े, इनका भी इस समाज को और पूरे भारतीय समाज को ऊपर उठाने में काफी महत्वपूर्ण योगदान रहता है। लोंकड़े को भारत में यूनियन ट्रेडवाद का जनक कहा जाता है। उन्नीसवीं सदी के समाज सुधारक ज्योतिराव फुले माली समुदाय से थे। उनका काम अस्पृश्यता और जाति व्यवस्था के उन्मूलन और महिला मुक्ति सहित कई क्षेत्रों में फैला था। वह और उसकी पत्नी सावित्रीबाई फुले भारत में महिलाओं और दलितों के लिए शिक्षा के अग्रदूत थे। दंपति भारत की लड़कियों के लिए एक स्कूल खोलने वाले पहले भारतीयों में से एक थी। उन्होंने गर्भवती हिंदू ब्राह्मण विधवाओं के लिए एक घर की स्थापना की, जिन्हें उनके परिवार ने निकाल दिया था। फुले ने अपने अनुयायियों के साथ निचली जाति के लोगों के लिए समान अधिकार प्राप्त करने के लिए सत्य शोधक समाज का गठन किया। अन्य माली जैसे कि ज्ञानोबा सासने और नारायण लोंकड़े अपने प्रारंभिक वर्षों में समाज के प्रमुख सदस्य और वित्तीय समर्थक थे। लोंकड़े को भारत में ट्रेड यूनियनवाद का जनक कहा जाता है। माली समाज की उत्पत्ति के बारे में यूँ तो कभी एक राय नहीं निकली, फिर भी विभिन्न ग्रंथों अथवा लेखों जोगा रखने वाले राव, भाट, जग्गा, बड़ुआ, कवि, भट्ट, ब्रह्म, भट्ट, वंकजर आदि से प्राप्त जानकारी के अनुसार तमाम माली बंधु भगवान शंकर मां पार्वती के मानस पुत्र हैं। एक कथा के अनुसार दुनिया की उत्पत्ति के समय ही एक बार मां पार्वती ने भगवान शंकर से एक सुंदर बाग बनाने की हट कर ली। तब अनंत चौदह के दिन भगवान शंकर ने अपने शरीर के मेल से पुतला बनाकर उसमें प्राण फूंके। यही माली समाज का आदि पुरुष मंदा कहलाया। इसी तरह मां पार्वती ने एक सुंदर कन्या को रूप प्रदान किया जो आदि कन्या सेजा कहलाई। तत्पश्चात इन्हें स्वर्ण और रजत से निर्मित औजार, कससी कुदाली आदि देकर एक सुंदर बाग के निर्माण का कार्य सौंपा। मंदा और सेजा ने दिन रात मेहनत कर निश्चित समय में खूबसूरत बाग बना दिया, जो भगवान शंकर और पार्वती की कल्पना से भी बेहतर बना था। भगवान शंकर और पार्वती इस खूबसूरत बाग को देखकर बहुत प्रसन्न हुए। तब भगवान शंकर ने कहा, आज से तुम्हें माली के रूप में पहचाना जाएगा। इस तरह दोनों का आपस में विवाह कराकर इस पृथ्वी लोक में अपना काम संभालने को कहा। आगे चलकर उनके एक पुत्री और बारह पुत्र हुए, जिनके नाम के अनुसार कुल साढ़े बारह पुत्री की संतानों को आदि जाति में गिना जाता है और पुत्रों की संतानों को बारह जातियों में गिना जाता है। इस तरह के माली जाति में विभक्त हो गए। माली समाज को इस उपलक्ष्य पर अनंत चौदह के दिन माली जयंती अर्थात मंदा जयंती मनाई जाती है।
माली समाज की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द मंगल से हुई। एक पौराणिक कथा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि माली समाज की उत्पत्ति भगवान शिव के कान में डूबा हुआ कान के मेल से हुई है। इसके अलावा एक सिद्धांत यह भी है कि एक बार देवी माता पार्वती को अपने मंदिर में फूल दिया गया था। वहाँ फूल टूटते ही उसके हाथ में एक कांटा लग गया। इसी देवी इसी देवी पार्वती का खून लगा हुआ एक ही खून से माली समाज की उत्पत्ति हुई तथा कहीं से माली समाज की अर्थव्यवस्था से विघटन हुआ। इसके अलावा कुछ संकेत ऐसे भी हैं कि माली समाज में एक वर्ग राजपूतों की उपश्रेणियों का भी समावेश है। जब हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान के पतन के बाद मोहम्मद गौरी शक्तिशाली हो गया तो उसने दिल्ली पर छापा मारा और अजमेर पर अपना कब्जा कर लिया। बताया जाता है कि काफ़ी राजपूत युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए। कुछ पर प्रतिबंध लगा दिया गया, कुछ राजपूतों ने आप पर भरोसा रखते हुए मुस्लिम धर्म अपना लिया। इसके अलावा कुछ राजपूतों ने खेती और बागवानी को अपना पैसा बनाया, जो बाद में बेल माली समाज के रूप में सामने आई। माली एक जाट गोत्र के रूप में भी देखा जाता है। ये राजस्थान, मध्य प्रदेश के अलावा अफगानिस्तान में भी मिलता है। इतिहास में इस गोत्र का वर्णन मल या मल्लव जाट के रूप में है। एक चंद्रवंशी गोत्र माना जाता है। एक समय ये गोत्र बहुत शक्तिशाली था। रामायण काल में भी हमें इस गोत्र का वर्णन मिलता है। सुग्रीव ने वानर सेना को सीता की खोज के लिए पूर्व दिशा में जाने का आदेश दिया। वह इस दिशा के मालव राज्य में जाने का विवरण भी मिलता है। भरत जी लक्ष्मण पुत्र चंद्रकेतु के साथ मल देश में गए और वहां चंद्रकेतु के लिए सुंदरी नगर चंद्रकांता नामक बसाई, जो उन्होंने अपनी राजधानी बनाई। महाभारत काल में उल्लेख मिलता है कि मालवों ने महाराज युधिष्ठिर को राजसूय यज्ञ में अनमोल उपहार दिए थे। जानकारी के अनुसार मालव क्षेत्रीय महाभारत के युद्ध में पांडव और कौरव दोनों एक दूसरे की ओर से लड़े। इस तरह के नमूनों का अनुमान ये लगाया जाता है कि उस समय मालव राजवंशों के दो अलग अलग राज्य थे। पांडवों की बिरादरी में भीमसेन ने पूर्व दिशा में उत्तर कौशल देश को नोबेल मल राष्ट्र के अधिपति पार्थिव को अपने अधीन कर लिया। इसके कई हिस्सों को परमाणु ऊर्जा संयंत्र दक्षिण मल देश में जीत लिया गया। कर्ण पर्व में मालवों को मद्रक, क्षुद्रक, द्रविड़, योद्धे, ललित आदि क्षेत्रियों का मित्र बताया गया। दोस्तों, आज हमने माली जाति की उत्पत्ति, उनके वंशज, इतिहास में उनके बारे में क्या लिखा है। तो माली जाति जो है प्राचीन टाइम से ही सभी भारतीयों को, क्योंकि इस माली जाति के अंदर बहुत सारे ऐसे राजनेता और राजनेत्रियां हुई है जिन्होंने इस समाज के साथ साथ जितने भी निचले समाज हैं, जिनको आज ऐसा शब्द कहना बहुत ही गलत है, लेकिन उस टाइम जो शूद्र समाज जिनको बोलते थे उसको ऊपर उठाने में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान इस माली जाति के जो वंशज थे उन्होंने किया था। आज भी माली जाति के जो व्यक्ति हैं वो इसी जाति को और जो दलित जाति हैं उसको ऊपर उठाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका के साथ कार्य कर रहे हैं। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत भी माली जाति से संबंधित है। ज्योतिबा फुले जिनका योगदान इस देश के लिए हमेशा के लिए स्मरणीय रहेगा, वो भी माली समुदाय से संबंध रखती थी। माली समाज का खुद का कोई इतिहासकार इतना ज़्यादा प्रसिद्ध नहीं होने के कारण इतिहास में इनका जिक्र तो है, लेकिन इतना जिक्र नहीं है जितना इनका होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, ये जितना भी इतिहास हम पढ़ते हैं, लिखते हैं, सुनते हैं, इसमें जिन जातियों के खुद के अपने इतिहासकार थे, उन्होंने अपनी जाति के इतिहास को खोजा और उस जाति के बारे में लिखा है। और जिन जातियों के खुद के इतिहासकार नहीं है या कम है, उनका इतिहास के सुनहरे पन्नों में उनका नाम नग्न नाम मात्र का आता है, क्योंकि उनके खुद के राइटर नहीं थे इसलिए। और दूसरी बात, जो ये दलित जातियां शूद्र वर्ग में आती थी और इनको तो इतिहास लिखने की अनुमति नहीं थी, तो ये अपना इतिहास कहाँ से लिखेंगे। और हमारी टीम जब भी अलग अलग प्रकार की जातियों से मिलती है तो पहला क्वेश्चन दिमाग में ये रहता है कि क्या हमारे जो वंशज थे उन्होंने प्राचीन टाइम के अंदर देश के लिए कुछ नहीं किया? अगर किया तो उनके बारे में क्यों नहीं लिखा गया या उनके बारे में कम क्यों लिखा गया? ये प्रश्न का उत्तर सभी जाति के लोग जानना चाहते हैं और सभी जाति के जो लोग हैं वो ये जरूर जानना चाहते हैं कि उनके जो वंशज थे इस देश के लिए क्या करके गए, उनकी उत्पत्ति कैसे हुई, उनके संस्थापक और इतिहास में उनके बारे में क्या जिक्र है। ये सभी जाति के लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन सबसे पहले जहन में रहता है। इसी क्वेश्चन का उत्तर देने के लिए हमारी टीम इस यूट्यूब परिवार के साथ मिलकर लगातार इसी क्वेश्चन, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए काम कर रही है। दोस्तों, आप सभी दोस्तों का बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इस यूट्यूब परिवार को और आशा करते हैं कि इसी प्रकार का रिस्पांस लगातार बनाए रखें। और एक बात मैं यहाँ आपके सामने बिल्कुल क्लियर करूं कि यहाँ हम इस यूट्यूब परिवार के साथ मिलकर किसी जाति को ऊपर या नीचे झुकाने की कोशिश नहीं कर रहे। हमारा मकसद इतना ही है कि जो भी जिस जाति का वीडियो हम लेके आते हैं उस जाति के बारे में, उसके कल्चर के बारे में, उसकी उत्पत्ति, उसके संस्थापक और इतिहास के बारे में हम जानकारी देते हैं। हमारा मकसद इतना ही है कि उस जाति के व्यक्तियों तक ये मैसेज पहुंचे और प्लस में हम सभी भारतीय होने के नाते हमारा इतना तो फर्ज बनता है कि हम किसी भी जाति के बारे में बेसिक जानकारी प्राप्त करें। अधिक जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते तो सामान्य जानकारी हमें प्राप्त होनी चाहिए। Thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल के प्रेस को नोट करके रखें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।